ओम नमः शिवाय नमः। शिव जी के परम भक्तों, आज हम श्री महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग के मानसिक यात्रा पे चल रहे हैं, अर्थात श्री महाकालेश्वर मंदिर की कथा सुनेंगे। श्री महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग परम पवित्र मध्य प्रदेश के उज्जैन नगर में है। पुण्य सलीला क्षिप्रा शिप्रा नदी के तट पर अवस्थित यह उज्जैन प्राचीन काल में उज्जैनी के नाम से विख्यात था। इसे अवंतिकापुरी भी कहते थे। यह भारत की परम पवित्र सप्तपुरियों में से एक है। इस ज्योतिर्लिंग की कथा पुराणों में इस प्रकार से बताई गई है कि प्राचीन काल में उज्जैनी में राजा चंद्रसेन राज्य करते थे। वे परम शिव भक्त थे। एक दिन श्रीकर नामक एक पाँच वर्ष का गोप बालक अपनी माँ के साथ उधर से गुजर रहा था। राजा का शिव पूजन देखकर उसे बड़ा विस्मय और कौतूहल हुआ। वह स्वयं उसी प्रकार की सामग्रियों से शिव पूजन करने के लिए लालायित हो उठा। सामग्री का साधन न जुटने पर लौटते समय उसने एक पत्थर का टुकड़ा रास्ते से उठा लिया। घर आकर उसी पत्थर को शिव रूप में स्थापित करके पुष्प चंदन आदि से परम श्रद्धापूर्वक उसकी पूजा करने लगा। माता भोजन करने के लिए बुलाने के लिए आई, परंतु वह पूजा छोड़कर उठने के लिए किसी भी प्रकार से तैयार नहीं हुआ। अंत में उसकी माता ने जलाकर पत्थर का वह टुकड़ा उठाकर दूर फेंक दिया। इससे वह बालक बहुत ही दुखी हुआ और ज़ोर ज़ोर से भगवान शिव को पुकारता हुआ रोने लगा। रोते रोते अंत में बेहोश होकर वहाँ गिर पड़ा। बालक की यह परम भक्ति और प्रेम देखकर आशुतोष भगवान शिव अत्यंत प्रसन्न हुए। बालक ने जो ही होश में आकर अपने नेत्र खोले तो उसने देखा कि उसके सामने बहुत ही भव्य और अति विशाल स्वर्ण और रत्नों से बना हुआ मंदिर खड़ा है। उस मंदिर के भीतर एक बहुत ही प्रकाशपूर्ण भास्वर तेजस्वी ज्योतिर्लिंग खड़ा है। बच्चा प्रसन्नता और आनंद विभोर होकर भगवान शिव की स्तुति करने लगा। माता को जब यह समाचार मिला तो दौड़कर उसने अपने प्यारे पुत्र को गले से लगा लिया। पीछे राजा चंद्रसेन भी वहाँ पहुंचकर उस बच्चे की भक्ति और सिद्धि की सराहना करने लगे। धीरे धीरे वहां बड़ी भीड़ जुट गई। इतने में उस स्थान पर हनुमान जी प्रकट हो गए। उन्होंने कहा कि मनुष्यों, भगवान शंकर शीघ्र फल देने वाले देवताओं में सर्वप्रथम हैं। इस बालक की भक्ति से प्रसन्न होकर उन्होंने इसे ऐसा फल दिया है जो बड़े बड़े ऋषि मुनि करोड़ों जन्मों की तपस्या से भी प्राप्त नहीं कर सकते हैं। इस गोप बालक की आठवीं पीढ़ी में धर्मात्मा नंद गोप का जन्म होगा। द्वापर युग में भगवान विष्णु कृष्णावतार लेकर उनके यहाँ तरह तरह की लीलाएं करेंगे। हनुमान जी का इतना कहकर अंतर्ध्यान हो गए। उस स्थान पर नियम से भगवान शिव की आराधना करते हुए अंत में श्रीकर गोप और राजा चंद्रसेन शिवधाम को चले गए। इस ज्योतिर्लिंग के विषय में एक दूसरी कथा यह भी है कि किसी समय अवंतिकापुरी में वेद पाठी तपोनिष्ठ एक अत्यंत तेजस्वी ब्राह्मण रहा करते थे। एक दिन दूषण नामक एक अत्याचारी असुर उनकी तपस्या में विघ्न डालने के लिए वहां आया। ब्रह्मा जी के वर से वह बहुत शक्तिशाली हो गया था। उसके अत्याचार से चारों ओर त्राही त्राही मची हुई थी। ब्राह्मण को कष्ट में पड़ा देखकर प्राणी मात्र का कल्याण करने वाले भगवान शंकर वहां प्रकट हो गए। उन्होंने एक हुंकार मात्र से उस दारुण अत्याचारी दानव को वहां भस्म कर दिया। भगवान वहां हुंकार सहित प्रकट हुए, इसलिए उनका नाम महाकाल पड़ गया। इसीलिए उस परम पवित्र ज्योतिर्लिंग को महाकाल के नाम से जाना जाता है। महाभारत, शिव पुराण और स्कंद पुराण में इस ज्योतिर्लिंग के बारे में पूरा विस्तार से वर्णन किया गया है। ओम नमः शिवाय नमः।